हेलो एवरीवन, आज मैं अपने tarrace garden का काम कंप्लीट करने जा रही हूँ, जो कि बहुत दिनों से पेंडिंग चल रहा था। तो चलिए आज इन सभी कामों को कंप्लीट कर देते हैं। सबसे पहले ये देखिए, ये मेरे टमाटर के प्लांट्स हैं जिनको मैंने ग्रो किया था सीड से, बट बंदर यहाँ पे इतने ज़्यादा परेशान करते हैं जिसकी वजह से कि मेरे प्लांट्स जो हैं वो काफ़ी ख़राब हो गए। लेकिन कुछ प्लांट्स जो हैं मेरे पास, मैं इनको फ़िलहाल सेव करने की कोशिश करती हूँ। तो ये वाले जो बैगन के प्लांट्स हैं, इन्हें सपोर्ट की ज़रूरत होती है, इसलिए आज मैं जिन जिन प्लांट्स को सपोर्ट की ज़रूरत है उन सभी में मैं सपोर्ट लगा रही हूँ। तो मेरे घर में आम का बहुत बड़ा सा पेड़ है जिसमें कि ब्रांचेस अक्सर टूटती रहती हैं, तो उन्हीं ब्रांचेस का यूज़ मैं करती हूँ प्लांट्स को सपोर्ट देने के। तो आम की ही ब्रांचेस को मैंने इसमें भी यूज़ किया है सपोर्ट के लिए। तो इसमें चार प्लांट हैं टमाटर के, तो इन सभी को मैं सपोर्ट दे दूँगी। तो दो मैंने स्टिक लगाई है उसमें और सभी को मैंने सपोर्ट दे दिया। नेक्स्ट मैंने मिर्ची के सीड लगाए थे, तो एक ही जो मेरे पास ग्रो बैग है उसमें बहुत सारे प्लांट्स निकल गए। तो मैं इसमें से कुछ प्लांट्स को निकाल दूँगी, मेरे पास कुछ जो ग्रो बैग्स खाली हैं मैं उसमें लगा दूँगी। तो देख सकते हैं आप जो जितने भी मिर्ची के प्लांट्स हैं अब वो हेल्दी ग्रो कर रहे हैं, सभी भी ग्रोथ अच्छी हो रही है, लेकिन थोड़ा सा इन्हें स्पेस की ज़रूरत है, इसलिए मैं कुछ इसमें से निकाल देती हूँ मिर्ची के पौधे। जो हेल्दी हेल्दी मिर्ची के पौधे हैं उन्हें मैं निकाल दूँगी और मैं उन्हें दूसरे जो मेरे पास ग्रो बैग्स हैं बड़े बड़े मैं उसमें लगा दूँगी। तो चलिए इनमें से निकाल लेते हैं। तो इसमें से मैंने आठ शायद ये प्लांट्स हैं, इनको मैंने निकाल लिया और चलिए अब मैं इसे लगाती हूँ। तो सबसे पहले मेरा ये वाला ग्रो बैग खाली था तो मैंने इसमें लगा दिया। तो इसमें मैं जितने स्पेस है उसके अकॉर्डिंग लगाऊंगी, तो बहुत बड़ा मेरा ग्रो बैग है, ये एटीन बाई एटीन का ग्रो बैग है, तो इसलिए मैं इसमें तीन इस तरह से प्लांट लगा रही हूँ। तो थोड़ी दूर दूर पे हम प्लांट्स को लगाएंगे, जिससे कि जब प्लांट ग्रो करे तो थोड़ा सा हेल्दी ग्रो करे, उन्हें स्पेस आराम से मिल सके ग्रो होने के लिए। तो मैंने इस ग्रो बैग में तीन मिर्ची के पौधे लगा दिए हैं और मेरे पास अभी एक और ग्रो बैग खाली है, मैं उसमें और प्लांट्स को लगा दूंगी। तो फ्रेंड्स ये वाला जो ग्रो बैग है इसमें मैंने सबसे पहले नीचे लीव्स भर दी हैं। बहुत सारी लीव्स अक्सर गिरती रहती हैं पेड़ों से, तो वो सारे ग्रो मैंने इस ग्रो बैग में भर दी। उसके ऊपर मैंने इसमें थोड़ी सी सॉइल भर दी है और इसमें भी मैं मिर्ची के प्लांट्स लगा दूँगी। इससे हमारा जो ग्रो बैग है वो लाइट वेट भी रहेगा और उसमें ग्रोथ भी जो है वो अच्छी होगी। तो नेक्स्ट मेरा जो काम है वो ये है कि मैंने एक अपराजिता की बेल लगा रखी है इस तरह से टब में, और ये ऐसे नीचे फैल रही थी, तो मैं इसे भी सपोर्ट दे देती हूँ। इसको सपोर्ट देने के लिए भी मैंने जो आम के पेड़ की जो थोड़ी सी मोटी सी ब्रांच थी उसको लिया है और उसको मैं इस तरह से जो अपराजिता की बेल है उसको मैं इसके ऊपर इस तरह से लपेट देती हूँ। तो बस इसको लपेटने के बाद अगर मुझे टाई करने की ज़रूरत होगी तो मैं रस्सी लेकर आई हूँ, बस मैं इसे ऊपर से टाई कर दूँगी। तो इसमें जो चार ब्रांचेस है वो बहुत अच्छे से ग्रो हो रही थी और इसमें फ्लावरिंग भी हो रही है। अभी इन सभी को मैं यहाँ से टाई कर दूंगी जिससे कि ये गिरे नहीं और बहुत अच्छे से ग्रो करें। और वैसे भी डोरमेंसी पीरियड आ रहा है इनका, तो शायद ही है कि अच्छे से ग्रो करेंगे। कुछ टाइम के बाद ये थोड़े से प्लांट्स जो है ख़राब होने लगते हैं। और साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि इसमें मैंने पुदीना के प्लांट्स लगा रखे तो बहुत ही अच्छे से ग्रो हो रहे हैं, क्योंकि फुल सनलाइट इन्हें मिल रही है और मैं इस पॉट में कभी पानी की कमी भी नहीं होने देती हूँ, जिससे कि जो पुदीना के प्लांट्स हैं बहुत अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। इसमें मैंने कद्दू की भी बेल लगा रखी है, जिसको भी मैंने उसी प्लांट जो मैंने डंडी लगाई है उसमें उसी से मैंने इसको भी सपोर्ट दे दिया है। अब मैं इस पॉट में से सभी ग्रास को भी क्लीन कर दूँगी। नेक्स्ट ये मेरा पॉट है, इसमें मैंने एलोवेरा लगा रखा था, लेकिन इसमें सदाबहार के सीड्स आप देख सकते हैं उड़कर कितने ज़्यादा आ गए, जिसकी वजह से इसमें बहुत सारे सीड्स हो गए। तो मैं जितने भी प्लांट्स इसमें बने हैं सभी प्लांट्स को मैं इसमें से रिमूव कर दूंगी, नहीं तो एलोवेरा के जो प्लांट है वो सही से ग्रो नहीं हो पाएंगे। तो जितने भी इसमें ये छोटे छोटे से प्लांट निकल गए हैं सदाबहार के, इन सभी को मैं इसमें से निकाल लूँगी। और मेरे पास एक वैसे भी एक रखा हुआ है पॉट जिसमें मैं सिर्फ सदाबहार के प्लांट्स लगाती हूँ अलग अलग कलर के, उसमें मैं इन सभी प्लांट्स को लगा दूँगी। तो सबसे पहले मैंने सभी प्लांट्स को निकाल लिया। निकालने के बाद आप देख सकते हैं ये जो पॉट है ये थर्माकोल का, इसमें मैं जितने भी सदाबहार के मेरे पास प्लांट्स हैं उन सभी को मैं इसमें लगाती रहती हूँ। देख सकते हैं इसमें अलग अलग कलर के बहुत सारे प्लांट्स हैं और इसकी जो लीव्स हैं फ़िलहाल अभी येलो हो रही हैं, लेकिन जो प्लांट्स अभी नए निकले हैं उसकी जो लीव्स हैं वो ग्रीन है। इन सभी को मैं इसमें लगा दूँगी। और आज मेरे tarrace garden का इतना ही काम था जो कि मैंने कंप्लीट कर लिया। तो मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। अब हम मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।